चलिए 9815 को पैंसठ से डिवाइड करते हैं या पैंसठ से भाग देते हैं। आप इसे ऐसे भी सोच सकते हैं कि हमें पता लगाना है कि पैंसठ कितनी बार 9815 में जाता है। मैं चाहती हूँ आप इस वीडियो को पॉज करें और इसे खुद से करने की कोशिश करें। तो चलिए अब इसे साथ साथ करते हैं। इसे मैं थोड़ा सा साइड में कर दूंगी ताकि मेरे पास थोड़ी जगह बची रहे। अब हम 9815 को पैंसठ से भाग देने के लिए कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं। ये आ गया मेरा 9815 और यहाँ पर मैं लिख दूंगी पैंसठ। यहाँ इन दोनों का एक ही मतलब है। यहाँ इस तरीके से करने से मुझे जो मेरा प्रोसेस है, जिस तरीके से मैं भाग दूंगी, उसे दिखाना थोड़ा आसान हो जाता है, इसलिए हम इसे कुछ इस तरीके से लिख लेते हैं। तो अब भाग देने के लिए हम शुरुआत करते हैं अपने सबसे बाएं वाले अंक से, जो कि यहाँ पर 9 है। हमें पहले पता लगाना होगा कि 9 में पैंसठ कितनी बार जाता है। तो 9 में तो पैंसठ एक भी बार नहीं जाएगा, 9 तो बहुत छोटा है पैंसठ से, इसलिए हम शुरुआत करेंगे अपने पहले दो अंकों से। हमारे पहले दो अंक हैं अंठानवे, यानी कि हम पता लगाएंगे कि अंठानवे में पैंसठ कितनी बार जाता है। तो इसके लिए हमें पैंसठ का वो मल्टीपल या वो गुणज चाहिए जो अंठानवे से छोटा या उसके बराबर हो। तो चलिए पहाड़ा पढ़ते हैं पैंसठ का। हालांकि मुझे पैंसठ का पहाड़ा तो नहीं आता, हाँ, लेकिन मैं थोड़ा सा अनुमान या थोड़ा सा अंदाज़ा लगा के पता लगाऊंगी कि पैंसठ का कौन सा गुणज होगा जो अंठानवे से छोटा या उसके बराबर होगा। तो पैंसठ इक्कम तो पैंसठ होता है और पैंसठ दुनी कितना होगा? तो साठ दुनी होता है एक सौ बीस और पाँच दुनी दस, तो पैंसठ दुनी हो जाएगा एक सौ तीस के बराबर और एक सौ तीस तो अंठानवे से बड़ा होता है, यानी कि पैंसठ का वो गुणज जो अंठानवे में जाएगा वो एक ही है, यानी कि पैंसठ इक्कम होता है पैंसठ के बराबर। अब हम यहाँ पे घटा सकते हैं इन दोनों को। तो आठ में से पाँच अगर हम घटाते हैं हमारे पास बचेगा तीन, और नौ में से छः घटाते हैं अगर तो भी हमारे पास तीन बचता है, यानी कि अंठानवे में से पैंसठ घटाने पे हमारे पास तैंतीस बच जाता है। तो आगे बढ़ते हैं और हमारा अगला अंक जो कि एक है इसे नीचे उतार लेते हैं। तो अब हमारे पास आ गया तीन सौ इकतीस और अब हमें पता लगाना है कि पैंसठ तीन सौ इकतीस में कितनी बार जाता है। और जो गणित की कला है वो अब यहाँ पे शुरू होती है। अब मुझे ना तो पैंसठ का पहाड़ा आता है, ना मुझे पता है कि तीन सौ इकतीस में पैंसठ कितनी बार जाएगा। तो अब मैं अंदाज़ा लगाना शुरू करूंगी, यानी कि पैंसठ मुझे सत्तर के करीब दिख रहा है और तीन सौ इकतीस ये कुछ तीन सौ के करीब है। तो अगर मैं एक अंदाज़ा लगाऊं कि तीन सौ में सत्तर कितनी बार जाएगा तो शायद मैं पता लगा पाऊं, एक अंदाज़ा लगा पाऊं कि पैंसठ तीन सौ इकतीस में कितनी बार जाएगा। तो इसे चलिए करते हैं।
तो सात चौके अट्ठाईस होता है, यानी कि सत्तर चौके दो सौ अस्सी के बराबर होगा। यानी कि सत्तर का वो गुणज जो कि तीन सौ में चला जाता है, जो कि इससे छोटा या इसके बराबर है, वो दो सौ अस्सी है। यहाँ पर मेरे पास बीस बच भी गया है, तो हम कह सकते हैं कि शायद पैंसठ तीन सौ इकतीस में चार बार चला जाता हो। तो चलिए देखते हैं कि क्या ये वाकई सही है या नहीं। इसके लिए हमें पता लगाना होगा कि पैंसठ चौके कितना होता है। तो पाँच चौक होता है बीस, यहाँ पर आया शून्य, हमारा दो जो है हाथ लग गया, और छः चौक होता है चौबीस और दो होता है चौबीस और दो हो जाता है छब्बीस के बराबर, यानी कि पैंसठ चौक के दो सौ साठ के बराबर होता है। चलिए इन दोनों को घटा लेते हैं और देखते हैं कि हमारे पास कितना बच रहा है। तो एक में से अगर हम शून्य घटाएंगे तो हमारे पास एक बचेगा। तो अब हमें तीन दहाइयों में से छह दहाइयाँ घटानी है। इसके लिए हम एक सैकड़ा उधार ले सकते हैं यहाँ से। तो यहाँ पर हमारे पास कुल तेरह दहाइयाँ हो जाएंगी और तेरह दहाइयों में से छह दहाइयाँ घटाने पे हमारे पास सात दहाइयाँ बचेंगी और सैकड़े की जगह पे हमारे पास दो सैकड़े बच जाएंगे और दो में से दो घटाने पे कुछ भी नहीं बचेगा। अब ध्यान दीजिए कि यहाँ पर हमारे पास इकहत्तर बचा हुआ है जो कि पैंसठ से बड़ा है और ऐसा नहीं होना चाहिए था। हमारे पास जो भी शेषफल या रिमाइंडर बच रहा हो वो हमारे इस संख्या, इस नंबर से हमेशा कम होना चाहिए। ऐसा इसलिए क्योंकि इकहत्तर में पैंसठ ये तो एक बार पक्का से चला जाएगा, यानी कि हम कह सकते थे कि तीन सौ इकतीस में पैंसठ चार की बजाय पांच बार जाता। यहाँ पर शायद अगर हमने पैंसठ की जगह साठ अंदाज़ा लगाया होता और हम कोशिश करते पता लगाने की कि तीन सौ में साठ कितनी बार जाता है, तो साठ पाँच बार चला जाता है और हमारा वो अंदाज़ा शायद सही हो जाता। तो यहाँ पर हमने एक अंदाज़ा लगाया, वो गलत हो गया। हाँ, लेकिन कोई बात नहीं, इसी से हमें पता चला कि पैंसठ चार बार नहीं बल्कि पाँच बार तो कम से कम जाना ही चाहिए तीन सौ इकतीस में। तो मैं उम्मीद कर रही हूँ कि ये जो कला है, ये जो आर्ट है, आप इसे समझ पा रहे होंगे और इसका मज़ा भी ले पा रहे होंगे। मैं यहाँ पर ये सारी चीज़ें हटा देती हूँ जो मैंने लिख ली हैं। ठीक है, यहाँ पर से मैं ये चार हटा देती हूँ क्योंकि ये चार बार तो नहीं जाएगा, पक्की बात है ये। तो चलिए पता लगाते हैं कि पैंसठ गुणे पाँच ये कितना होता है। तो पैंसठ गुणे पाँच, तो पाँच पचे पच्चीस, यहाँ पर हमारे हाथ आया दो, छः पचे तीस, दो हो जाएगा बत्तीस। तो पैंसठ पचे होता है तीन सौ पच्चीस के बराबर। हाँ, ये अंदाज़ा काफ़ी सही है क्योंकि तीन सौ इकतीस और तीन सौ पच्चीस ये दोनों एक दूसरे के काफ़ी करीब हैं। अब हम वापस से इन दोनों को घटा देंगे।
सबसे पहले हम यहाँ पर इस दहाई में से एक दहाई उधार ले लेंगे। तो यहाँ एक दहाई उधार लेने पे हमारे पास हो जाएगा ग्यारह और ग्यारह में से पाँच घटाने पे हमारे पास बचेगा छः। और यहाँ पर क्योंकि हमने एक दहाई उधार ले ली थी, हमारे पास दो दहाइयाँ बचेंगी और दो में से दो दहाइयाँ गई तो हमारे पास कुछ भी नहीं बचा, तीन सैकड़े में से तीन सैकड़े गए तो कुछ भी नहीं बचा, हमारे पास यहाँ पर बच गया छः। अब हम आगे बढ़ते हैं अपने अगले अंक की तरफ और हम यहाँ पर यहाँ पर हम इस पाँच को, ये जो हमारा अगला अंक है, इसे नीचे उतार लेंगे। तो यहाँ पर हमारे पास आ जाता है पैंसठ। अब हम तो देख ही सकते हैं कि पैंसठ पैंसठ में ठीक एक बार जाएगा, यानी कि यहाँ पर हम लिख सकते हैं पैंसठ इक्कम पैंसठ और इन दोनों को अगर हम घटा दें तो हमारे पास कुछ भी नहीं बच रहा है, यानी कि हमारा शेषफल या फिर रिमाइंडर ज़ीरो या शून्य है। तो हम कह सकते हैं कि 9815 में पैंसठ ये ठीक एक सौ इक्यावन बार जाता है। यहाँ पर मैं इस चीज़ को लिख देती हूँ। तो 9815 को पैंसठ से भाग देने पे हमें एक सौ इक्यावन मिलता है।